कूदे जो पीएससी मा होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
हेलो स्टूडेंट्स, इन्वायरमेंट की इस कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम फूल फूल और फल देखेंगे। चूंकि कल की कक्षा में हम तना और पत्ती देख चुके थे, आज जो हमारा टॉपिक है ये प्लांट्स का अंतिम टॉपिक होगा। इसके बाद हम दूसरा टॉपिक शुरू करेंगे। अगर हम फूल की बात करें तो हमने बाकी सब जो पौधे के भाग थे उनके कार्यों को समझा था। यहाँ पर जो फूल के हम मुख्य कार्य की बात करें तो ये जो फूल होता है, हमारा फ्लावर होता है, ये किसी भी प्लांट्स का लैंगिक जनन का एक प्रमुख हिस्सा होता है, अर्थात लैंगिक जनन के रूप में ही इसे हम जानते हैं। आगे समझेंगे इसे हम कुछ पॉइंट्स के द्वारा। फ्लावर की बात करें तो पुष्पी पौधों में, यहाँ पर पुष्पी पौधों का मतलब क्या है कि ऐसे पौधे जिनमें पुष्प पाया जाता है। तो पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन के मुख्य अंग कौन होते हैं? आपके पुष्प होते हैं, फ्लावर होते हैं। हमने देखा कि जो जड़ होता है वो क्या करता है, पौधों को यांत्रिक सहारा प्रदान करता है, उन्हें एक आधार देता है। वैसे ही आपका जो फ्लावर होता है, फ्लावर किसका काम करता है? लैंगिक जनन का काम करता है, इसलिए इसे क्या कहा जाता है? लैंगिक जनन का मुख्य अंग कहा जाता है। अगर ये ना हो तो इसमें किसी भी प्रकार की प्रजनन भी नहीं देखी जाएगी। इसलिए पुष्पों को प्रजनन रचनाएं भी कहते हैं। यही कारण है, क्यों? क्योंकि ये लैंगिक जनन में अपनी भूमिका निभाते हैं, इसी कारण इन्हें क्या कहा जाता है? इन्हें प्रजनन रचनाएं भी कहा जाता है। आगे बढ़ेंगे, पुष्पों से ही फलों तथा बीजों का निर्माण होता है। निश्चित रूप से जो फूल हमारे होते हैं वो किसमें भाग लेते हैं? प्रजनन में भाग लेते हैं। यही कारण है कि फूल के द्वारा ही क्या बनेगा? आपका बीज बनेगा और आपका फल बनेगा। आगे जब आप फल पढ़ेंगे तो आप फल से भी जानेंगे कि कैसे बाकी चीजों का निर्माण होता है।
पुष्प की अगर रचना की बात करें तो अधिकांश पौधों में पुष्प के चार मुख्य भाग होते हैं। याद रखना है आपको, कोई सा भी पुष्प हो, मुख्यतः अगर उसमें कौन सी प्रक्रिया हो रही है, अगर उसमें प्रजनन की प्रक्रिया हो रही है, अगर उसमें स्त्री केसर और पुंकेसर देखने को मिल रहा है तो वहां पर चार भाग होंगे। कौन-कौन से भाग होंगे? तो ये चार भाग आपके होंगे। सबसे पहला बाह्य दल, दलपुंज, पुमंग और जयांग। अब समझेंगे हम कि आखिर ये बाह्य दल, दलपुंज, पुमंग और जयांग होते क्या हैं। तो निश्चित रूप से हमने देखा कि कोई भी पौधा हो उसे मुख्यतः चार पौधों के जो फूल होते हैं वो चार भागों में बटे होते हैं। कौन कौन सा? बाह्य दलपुंज, दलपुंज, आपका पुमंग और जयांग। तो इन्हें एक एक करके हम समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है आपका पार्ट्स ऑफ फ्लावर। तो हमने अभी पढ़ा है कि इसके कितने भाग होते हैं, चार भाग होते हैं। भागों के नाम आपको याद रखना है। आपके एग्जाम में डायरेक्ट भी सवाल कभी-कभी बन जाते हैं कि फूल के कितने भाग होते हैं, तो फूल के चार भाग होते हैं। पहला भाग आपका बाह्य दलपुंज कहलाता है, दूसरा भाग आपका दलपुंज कहलाता है, तीसरा आपका जयांग और चौथा आपका पुमंग कहलाता है। क्या होता है आपका बाह्य दलपुंज, दलपुंज, पुमंग, जयांग, ये हम स्ट्रक्चर्स के द्वारा समझेंगे, एक इमेज के द्वारा समझेंगे। सबसे पहले बाह्य दलपुंज एवं दलपुंज क्या होते हैं? तो ये पुष्प के सहायक अंग होते हैं, या कह सकते हैं इनका कोई खास काम नहीं होता है। किनका? आपके बाह्य दलपुंज और दलपुंज। इसका कारण ये है क्योंकि अगर हम प्रजनन क्रिया की बात करें तो उसमें मुख्य भूमिका हमें जयांग और आपके पुमंग की देखने को मिलती है। ये क्या होते हैं? किसी भी पुष्प के बाहरी आवरण होते हैं। बाहरी आवरण, आवरण के बाद एक और आवरण होता है जिसे हम दलपुंज कहते हैं। तो इसी की बात कर रहे हैं। तो अगर हम बात करें सहायक अंग, अगर आपसे डायरेक्ट सवाल पूछे कि फूल के दो सहायक अंग कौन से हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि फूल के दो सहायक अंग एक बाह्य दलपुंज है और एक दलपुंज है। और अगर हम बात करें पुमंग और जयांग की, तो जो पुमंग और जयांग होते हैं ये इसके मेन पार्ट होते हैं जो अति आवश्यक होते हैं। किसके लिए? आपके किसी भी फूल के लिए। आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी? बाह्य दलपुंज की। तो बाह्य दलपुंज की बात करने से पहले एक बार इसका स्ट्रक्चर समझ लेंगे, किसे कहा जाता है बाह्य दलपुंज, तब आपको थ्योरी पढ़ने में क्या होगी, आसानी होगी। ये है आपका क्या, बाह्य दलपुंज। जब पुष्प क्या होता है, खिला नहीं होता। आप ये हरा हरा देख रहे हैं ना, जिससे आपका ये बाकी कलियां क्या है आपकी ढकी हुई है, ये जो हरा हरा आप देख रहे हैं ये ही होता है आपका बाह्य दलपुंज। इसे ही कहा जाता है क्या, बाह्य दलपुंज। जब फूल खिलने लगता है तो ये भी क्या होते हैं, खिलने लगते हैं। ये सभी क्या है आपके बाह्य दलपुंज है। ये भी, ये सब क्या है आपके बाह्य दलपुंज है।
इससे आप समझ सकते हैं ये बाह्य दलपुंज है। अब इसके बारे में हम क्या पढ़ेंगे, कुछ टॉपिक्स देखेंगे, कुछ पॉइंट्स देखेंगे। पुष्प का सबसे बाहरी चक्र क्या कहलाता है, बाह्य दल पुंज। अब देखिए आप यहाँ पर देख रहे हैं पुष्प, ये क्या हो गया आपका, फ्लावर हो गया, ठीक। ये आपका क्या है, एक फ्लावर है। ये सब तो इसके क्या है, आंतरिक भाग है, लेकिन अगर हम बाह्य बात करें तो ये हमेशा क्या होता है, ये हमेशा बाहर होता है और ये हमेशा हरे रंग का होता है। याद रखिएगा आपका बाह्य दलपुंज होगा वो हमेशा हरे रंग का होगा तथा ये फ्लावर का क्या होगा, किसी भी फूल का बाहरी हिस्सा होगा। ये जो आपको दिख रहा है ना, ये क्या है, जिसके कारण फूल अभी ढका हुआ है, तो यही जिसके कारण फूल ढका हुआ है, यही आपका क्या है, बाह्य दलपुंज है। अब अगला पॉइंट देखेंगे कि यह प्राय पत्तियों के समान क्या होते हैं, हरे होते हैं। निश्चित रूप से ये क्या होते हैं, पत्तियों के समान हरे होते हैं, तभी तो ये क्या करते हैं, कभी-कभी भोजन पहुंचाने का भी काम करते हैं, किन तक, कलियों तक। इसके एक भाग को क्या कहते हैं, बाह्य दल या बाह्य दल पत्र कहा जाता है, सेपल कहा जाता है। बाह्य दल को क्या कहा जाता है, सेपल कहा जाता है एक को। इसका प्रमुख कार्य कली की अवस्था के में आंतरिक पुष्प भागों की रक्षा करना है। कली अवस्था में यही प्रकाश संश्लेषण के द्वारा कली को क्या करता है, भोजन भी देता है। अब समझेंगे, अगर हम बात करें ये आपका क्या है, बाह्य दलपुंज है। ये क्या है आपका, बाह्य दलपुंज है। अब ये क्या करेगा, इसके अंदर जो आपकी गुलाबी गुलाबी आ, कलर की फूल दिख रही है ना, इसकी बात करें, ये देखिए ये जो आपका ये फूल है, ये वाला जो अंदर से ढका हुआ है, ये हम पिंक कर देते हैं इसको, ये तो ये क्या करता है, बाह्य दलपुंज जो होता है, जो आपके कौन से रंग का होता है, हरे रंग का होता है, तो ये इसे क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है, इसकी रक्षा करता है। साथ ही हरा होता है, चूंकि हरा होता है इसीलिए बाकी कलियों को भी भोजन देने का काम करता है। हरे रंग होते हैं इसका मतलब क्या होता है, उसमें क्लोरोफिल उपस्थित है, क्लोरोफिल उपस्थित है इसका मतलब उसमें भी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया देखने को मिलेगी। तो ये वही बात कर रहे हैं। तो ये पॉइंट्स क्लियर हो गए, आगे बढ़ेंगे हम। अब दूसरा हिस्सा क्या कहलाता है, दूसरा हिस्सा दलपुंज। याद रखिएगा किसी भी फूल का बाहरी हिस्सा क्या कहलाएगा, किसी भी फूल का बाहरी हिस्सा बाह्य दलपुंज कहलाएगा। अब बाह्य दलपुंज के बाद जो दूसरा हिस्सा है उसे हम क्या कहेंगे, दलपुंज कहेंगे। रही बात पुमंग और जयांग की, तो ये फूल के क्या है, आंतरिक हिस्से हैं। अभी हम बाह्य भागों की बात कर रहे हैं। तो दलपुंज की हम बात करें तो बाह्य दलपुंज के अंदर पुष्प का ये क्या होता है, दूसरा चक्र होता है। पहला चक्र क्या हो गया आपका, बाह्य दलपुंज, और बाह्य दलपुंज के बाद क्या आएगा आपका, दलपुंज आएगा। यह फूल की पत्तियां होती हैं जो कई रंग की होती हैं, याद रखिएगा। जैसे मान लीजिए हम मान लेते हैं, ये इस स्ट्रक्चर से समझिएगा, इसे हम ग्रीन कर देते हैं।
इसके अंदर क्या है, मान लेते हैं आपका फूल ढका हुआ है, इसके अंदर मान लेते हैं ऐसे करके फूल ढका हुआ है, ठीक, ये फूल ढका हुआ है। अब ये फूल खिलेगा, जब ये फूल खिलता है, अब जब ये कोई फूल खिला तो ये एक एक पत्ती जो आपको दिख रही है ना, ये एक एक पत्ती, इसी को हम कहते हैं दल पुंज। क्लियर हुआ? फिर से मैं रिपीट कर रही हूँ कि आपका जो बाह्य दलपुंज होता है वो हरे रंग का होता है और ये फूलों को ढक कर रखा रहता है, या कह सकते हैं उसका जो हरा हरा आपको फूल के पास एक भाग दिखेगा वो बाह्य दलपुंज होता है। दलपुंज क्या कहते, कहते हैं, जो आपके जितने भी फूल होते हैं, फूल की पत्तियां जो होती हैं जो विभिन्न कलर की होती हैं, उसे हम दलपुंज कहते हैं। एक क्लियर इमेज के द्वारा हम इसे समझेंगे। ये देखिए, मैं इसी की बात करती हूँ। ये जितना भी आपको कलर दिख रहा है ना, चाहे ये येलो कलर का फूल हो, ये सभी क्या है आपका दलपुंज है। और ये वाला हिस्सा क्या है आपका, ये जो इसको ढक कर रखा है, ये क्या है आपका बाह्य दलपुंज। ये भी क्या है आपका लाल रंग का दलपुंज, ये भी क्या है आपका दलपुंज, ये भी दलपुंज है। जितने भी कलर के आपके दिख रहे हैं विभिन्न प्रकार के, वो सभी क्या है आपके दलपुंज है। यहाँ पर भी अगर आप व्हाइट कलर का देख रहे हैं तो ये भी एक प्रकार का दलपुंज है। दलपुंज और बाह्य दलपुंज में सबसे मेन अंतर क्या है, तो याद रखिएगा जो बाह्य दलपुंज होता है वो हमेशा ऑलवेज ग्रीन कलर का होगा, हमेशा हरे रंग का होगा, लेकिन जो आपका दलपुंज है वो हमेशा कलरफुल होता है। क्यों कलरफुल होता है? क्योंकि जो दलपुंज होता है वो फूल की पत्तियां होती हैं, फूल में भी पत्तियां होती हैं, तभी तो ये पत्तियां मिलकर फूल का निर्माण करते हैं। तो ये फूल क्या होते हैं, रंग बिरंगे होते हैं। यही रंग बिरंगे फूल ही दलपुंज कहलाते हैं। और आपका बाह्य दल क्या कहलाता है, जैसे आपने एक गुलाब का फूल देखा, यहाँ पास आप देख रहे थे, ये ये आपका क्या है, बाह्य दलपुंज है। ये भी क्या है आपका बाह्य दलपुंज है, और ये भी आपका क्या है, बाह्य दलपुंज है। अब हम दलपुंज के बारे में समझेंगे कुछ पॉइंट्स के द्वारा। ये परागण कीटों को अपनी ओर आकर्षित करती हैं। ये जो फूल होती है ना, इन्हीं में क्या होता है, खुशबू होता है। कभी-कभी अगर याद रखिएगा, जो फूल रात को खिलती है, रात को खिलने वाली फूल हमेशा सफेद रंग की होती हैं और ये अपनी खुशबू के द्वारा कीटों को आकर्षित करती हैं, जबकि आपके जो दिन में खिलने वाले फूल होते हैं वो कलरफुल होते हैं। वो क्या करते हैं, अपने कलर्स के द्वारा कीटों को आकर्षित करते हैं। इन्हीं दलपुंज में सुगंध होता है, जैसा कि हमने बात किया। ये भी कह सकते हैं कि दिन में भी खिलने वाले फूलों में भी सुगंध होता है, रात में भी, लेकिन दिन की अपेक्षा खिलने वाले फूलों से कई ज्यादा सुगंध रात में खिलने वाले फूलों में होता है, जैसे रात रानी हो गई आपकी, और कई ऐसे फूल हैं। जो फूल रात में खिलते हैं वो अपने सुगंध के द्वारा कीटों को आकर्षित करते हैं। दिन में खिलने वाले पौधे रंग बिरंगे होते हैं, जिसके कारण कीट आकर्षित होते हैं। तो क्लियर हुआ, दिन में खिलने वाले पौधे अधिकतर क्या होते हैं, अपने रंगों के द्वारा फूलों को आकर्षित करते हैं, जबकि रात में खिलने वाले जो पौधे होते हैं, फूल होते हैं, वो अपने सुगंध के द्वारा आकर्षित करते हैं। ये वाला जो आप इमेज देख रहे हैं, ये सभी क्या है, दिन में खिलने वाले फूल हैं, और ये अपने कलर्स के द्वारा, अपने रंग के द्वारा क्या करते हैं, कीटों को आकर्षित करते हैं। कीटों को क्या, ये मनुष्यों को भी आकर्षित करते हैं। अगर हम भी इस तरह का कलरफुल देखते हैं तो हमें भी बहुत अच्छा लगता है। दिन में खिलने वाले पौधे रंग बिरंगे होते हैं, जिसके कारण कीट आकर्षित होते हैं। साथ ही रात में खिलने वाले फूल सफेद होते हैं तथा दिन में खिलने वाले फूल के अपेक्षा क्या होते हैं, अधिक सुगंधित होते हैं। यह भी हमने समझा। दलपुंज के एक हिस्से को पेटल कहा जाता है। जैसे मान लीजिए, हम मान लेते हैं क्या है, ये फूल है, इसे हम कलर कर लेते हैं, रेड कलर कर लेते हैं। आप देख सकते हैं इसी को हम क्या कहते हैं, और हम बाएं दलपुंज भी कर लेते हैं। चूंकि ये खिल चुका है तो इसलिए अभी नहीं दिख रहा है। यहाँ पर क्या होता है आपका, बाह्य दलपुंज होता है। अगर हम बात करें तो अगर एक हिस्से की बात करें तो ये एक हिस्सा क्या कहलाता है, पेटल कहलाता है। और यही बहुत सारे पेटल मिलकर क्या करते हैं, दलपुंज का निर्माण करते हैं। ये सभी क्या हैं आपके पेटल हैं, और यही सब पेटल मिलकर एक दलपुंज का निर्माण करते हैं। याद रखिएगा, एक फूल की पत्ती को क्या कहा जाता है, पेटल कहा जाता है, और बहुत सारे पेटल मिलकर एक फूल का निर्माण करते हैं। दलपुंज के एक हिस्से को पेटल कहा जाता है, अर्थात चार, छह या उससे अधिक दल का समूह दलपुंज कहलाता है। क्लियर हुआ? दलपुंज, बाह्य दलपुंज। बाह्य दलपुंज क्या होता है, बाहर की ओर होता है। दलपुंज किसे कहते हैं, आपके फूलों की पत्तियों को ही हम क्या कहते हैं, दलपुंज कहते हैं, जो रंग बिरंगे होते हैं। जबकि बाह्य दलपुंज होता है वो सिर्फ एक कलर का होता है। कौन से कलर का, ग्रीन कलर का। ये हमने समझा। ये सभी क्या आपके दलपुंज है, और इसके नीचे जो लगे हुए हैं ग्रीन ग्रीन, ये सब क्या है, बाह्य दलपुंज है। ये दलपुंज और जो बाह्य दलपुंज है ये क्या है, हमारे पौधों के अनावश्यक कह सकते हैं, ये सहायक हम कह सकते हैं पार्ट्स हैं या हिस्से हैं। अब हम बात करते हैं पुमंग के। पुमंग बहुत क्या है, इंपॉर्टेंट है। ये हमारा क्या है, तीसरा चक्र है। सबसे पहला चक्र हमने फूल का कौन सा देखा, सबसे पहला चक्र हमने फूल का बाह्य दल देखा, फिर हमने दूसरा चक्र दलपुंज को देखा और तीसरा चक्र जो है वो हमारा क्या है, पुमंग है, जिसे हम क्या कहते हैं, एंड्रोसियम कहते हैं। तो ये क्या होता है आपका एंड्रोसियम, ये पुमंग पुष्प का तीसरा चक्र होता है जो पुंकेसर क्या होता है, पुंकेसर से निर्मित होता है। याद रखिएगा पुमंग, पापा से याद रखिएगा, पुमंग मतलब पुंकेसर से होगा। और आप इसके आगे क्या पढ़ेंगे, जयांग पढ़ेंगे। जयांग जो होता है फीमेल में आता है, तो ये किससे होगा, आपके स्त्री केसर से होगा। तो याद रखिएगा पुमंग मतलब आपका पुंकेसर और जयांग मतलब स्त्री केसर। फिलहाल हम पुमंग पर ध्यान देंगे। ये पुष्प के नर जननांग होते हैं, याद रखिएगा पुमंग जो होते हैं वो क्या होते हैं, नर जननांग होते हैं। जनन की प्रक्रिया अब कहाँ से होगी, यही इन्हीं हिस्सों से प्रारंभ होगी। बाह्य दलपुंज, पुंज और दलपुंज आपके क्या थे, फूल के वो बाहरी पार्ट्स थे जिसके कारण फूल खूबसूरत लगता है। लेकिन अगर हम काम की बात करें तो ये दोनों क्या करते हैं, काम को संभालते हैं। अगर हम पुमंग की बात करें तो आपका फूल में ये वाला हिस्सा जो दिख रहा है ना, ये, ये वाला हिस्सा, इसे ही हम क्या कहते हैं, पुमंग कहते हैं। ये वाला हिस्सा पूरा, ये मान लीजिए आपका कोई फूल है, फूल में जो इस तरह से गया रहता है ना, ये इस तरह से, और ये जो बना रहता है इसे ही हम क्या कहते हैं, पुमंग कहते हैं। अब पुमंग में भी तीन पार्ट्स होते हैं, याद रखना है आपको। फूल का जो ये वाला हिस्सा गया है, ये जो आप लोगों को दिख रहा है इस तरह से, ये, ये एक, ये आप लोग फूलों में इस तरह से देखते होंगे ना, ऐसे चार चार लगा रहता है, गुड़हल फूल आप देखे होंगे, तो यही क्या कहलाता है आपका, पुमंग कहलाता है। अब पुमंग के भी क्या होते हैं, तीन पार्ट्स होते हैं, समझेंगे कौन कौन से हैं। एक तो आपका क्लोरा है, और सबसे पहले ये आपके बहुत सारे हिस्से दे दिए हैं, हम एक पर्टिकुलर उस पर जाएंगे। ये देखिए, याद रखना है आपको, प्रत्येक पुंकेसर के तीन भाग होते हैं। कौन कौन सा, सबसे पहला क्या कहलाता है, पुंकेसर कहलाता है। पुंकेसर किसे कहेंगे, ये जो आपका डंडी जैसे गया रहता है ना, देखिए आप फूल में देखिएगा ऐसे चार ठो लगे रहते हैं, किसी किसी में ज्यादा लगे रहते हैं, इस तरह से लगे होते हैं, ठीक। तो अब हम किसी एक को उठाकर उसकी बात कर रहे हैं, तो ये जो एक हो गया, इसकी हम बात करें, ये जो डंडी है ये क्या कहलाता है आपका, फिलामेंट्स कहलाता है। ये जो ऊपर से ऐसे गया है ये डंडी टाइप से, इसे हम क्या कहते हैं, फिलामेंट्स कहते हैं। जबकि अगर हम बात करें आपके परागकोश, ये वाला जो फूला वाला एरिया होता है ये परागकोश होता है। ये जो डंडी जैसे गया है इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम फिलामेंट्स कहते हैं या आपका पुंकेसर कहते हैं। जबकि फूला हुए भाग को हम क्या कहते हैं, परागकोश कहते हैं। अब परागकोश के अंदर ही इसको काट दिया जाए, जैसे हमने इसे काटा तो इसके अंदर ही क्या मिलते हैं, परागकण मिलते हैं। क्लियर हुआ? तो बस सिंपल इतना ही है कि जो आपके पुमंग होते हैं वो भी क्या होते हैं, एक, अ, मेल मेल जननांग होते हैं, ठीक, जो जनन में अपनी भूमिका अदा करते हैं। तो आप लोगों को इतना याद रखना है। फूल के हमने क्या देखे अभी तक, तीन पार्ट्स को समझे। सबसे पहले बाह्य दलपुंज, फिर दलपुंज, फिर आपका क्या हमने देखा, फिर हमने पुमंग देखा। पुमंग के कितने भाग होते हैं? पुमंग के तीन भाग होते हैं। कौन कौन से? सबसे पहला हमने देखा आपका फिलामेंट। फिलामेंट किसे कहते हैं? जो डंडी जैसा गया होता है उसे हम क्या कहते हैं? फिलामेंट कहते हैं। और जो इस तरह से फूला हुआ भाग होता है, फूले हुए भाग को हम पराग कोश कहते हैं। पराग कोश के अंदर ही क्या होते हैं? कण होते हैं, जिसे हम पराग कण कहते हैं। ये क्या है आपके? पराग कण हैं। और ज्यादा हम समझेंगे, ये सबको नोट करते चलेंगे। तंतु एक, यहाँ पर किसकी बात चल रही है? फिलामेंट की ही बात चल रही है। तंतु एक डंठल नुमा सं, डंठल नुमा संरचना होती है जो पुंकेसर को पुष्पासन से जोड़ती है। पुंकेसर को पुष्पासन मतलब पुष्पासन किसे कहते हैं? यहाँ पर पुष्पासन का मतलब क्या है? पुष्पासन का मतलब जहां पर सारे फूल पत्ती, आप फूल जैसे देखते हैं ना खिला हुआ होता है, वो सभी क्या होते हैं? आसन बिछाए बैठे रहते हैं, सारे लोग इकट्ठा होते हैं जिनका आसन होता है। और ज्यादा समझने के लिए हम एक फूल देख सकते हैं पुष्पासन के लिए, ये देख सकते हैं। ये वाला जो एरिया दिख रहा है ना आपको, ये वाला एरिया, इसे क्या कहते हैं? पुष्पासन। सभी आसन बिछाए बैठे हुए हैं ना, ये क्या कहलाता है आपका? पुष्पासन। ये वाला एरिया जहां पर लोग आसन बनाए बैठे रहते हैं, आपकी जितनी भी पत्तियां होती हैं। ये वाले फूल से और समझ सकते हैं। ये वाला जो एरिया है ये आपका क्या कहलाता है? पुष्पासन। सभी पत्तियां, फूल की पत्तियां जो होती हैं इकट्ठा होती हैं। पुंकेसर के ऊपर एक फूली हुई संरचना को परागकोश कहते हैं। ठीक, इसी की बात हो रही है। ये क्या कहलाता है आपका? परागकोश कहलाता है। परागकोश तंतु जोड़ने का कार्य संयोजी द्वारा संपन्न होता है। ये कार्य को बता रहा है। तो बस अभी हमें इतना याद रखना है कि जो आपका पुमंग होता है वो तीन भाग में बटा होता है। सबसे पहला आपका फिलामेंट, फिलामेंट, ठीक। दूसरा आपका क्या लिखा है? कनेक्टिव, जो क्या होता है आपको जोड़ने का काम करता है। और ये एक होता है परागकोश। परागकोश को अगर आप काटेंगे तो पराग कण निकलते हैं। पराग कोशों में चार कोष्टक होते हैं। ये हमने क्या देखा, ये इस तरह से हमने, ठीक। फिर जब हम इसको काटते हैं तो ये चार भागों में बटा हुआ होता है इस तरह से। जब हम यहाँ काटते हैं तो हमें क्या मिलता है इसके अंदर, इसके अंदर हमें दाना दाना मिलता है इस तरह से। इसे ही हम क्या कहते हैं? पराग कण कहते हैं।
बेहतर समझने के लिए अगर एकदम प्रैक्टिकल आप लोगों को समझना है तो आप गुड़हल का एक फूल ले लीजिएगा, उसमें आपको पौधे के सभी भाग स्पष्ट रूप से मिल जाएंगे। उसमें आपको परागण भी मिलेगा, परागकण, परागकोश भी मिलेगा, उसमें आपको पुमंग, जयांग हर चीज मिल जाएगा। पराग कोशों में चार कोष्टक होते हैं जिन्हें परागपुट कहते हैं या वोलेन, पोलन सेक्स कहते हैं। प्रत्येक परागकोश के परागकूटों में असंख्य सूक्ष्म संरचनाएं होती हैं जिन्हें परागकण कहते हैं, पोलन ग्रेन कहते हैं। इन्हें सूक्ष्मदर्शी के द्वारा देखा जा सकता है। इन्हें क्या कहा जाता है? पोलन ग्रेन भी कहा जाता है। आगे बढ़ेंगे, जयांग। जयांग क्या होता है? ये चौथा चक्र होता है, ये मादा जननांग होता है। वो क्या था आपका? वो आपका पुरुष जननांग था या कह सकते हैं मेल जननांग था। ये क्या है आपका? मादा जननांग। तो याद रखना है, अभी हमने क्या पढ़ा? पौधों के फूल के चार भाग को देखा। सबसे पहले हमने क्या देखा? बाह्य दलपुंज, जो क्या होता है? जो पत्तियों को बांध कर रखता है। जब पत्तियां धीरे धीरे खुलने लगती हैं, फूल की पत्तियां, तो जयांग आपका जो बाह्य दलपुंज होता है वो भी खुलने लगता है। बाह्य दलपुंज कौन से कलर का होता है? तो बाह्य दलपुंज हरे रंग का होता है। फिर उसके बाद आपका जो दूसरा चक्र आता है उसे हम क्या कहते हैं? दलपुंज कहते हैं। दलपुंज क्या होते हैं? कलरफुल होते हैं, रंग बिरंगे होते हैं। और आपके जो दलपुंज होते हैं वो क्या होते हैं? एक दल मिलकर बहुत सारे दलपुंज का निर्माण करते हैं। ये क्या होते हैं? आपके जो बाह्य दलपुंज होते हैं और दलपुंज होते हैं, ये किसी भी पौधे के क्या होते हैं? सहायक अंग होते हैं, किसी फूल के सहायक अंग होते हैं। जबकि तीसरा और चौथा हम बात करें पुमंग और जयांग की, तो पुमंग जो होता है वो आपका कह सकते हैं आ, मादा पुमंग आपका क्या होता है? पुमंग आपका पुरुष जननांग होता है, जबकि आपका जयांग जो होता है वो मादा जननांग होता है। और ये दोनों ही फूल के महत्वपूर्ण अंग होते हैं जो जनन की प्रक्रिया को संपन्न करते हैं। फिर हमने क्या देखा? हमने देखा कि पुमंग को तीन भागों में बांटा गया है। कौन कौन सा? एक तो हमने फिलामेंट देखा जो डंठल जैसा रहता है लंबा सा। फिर हमने देखा कि ऊपर में फूला हुआ रहता है, उसे हम क्या कहते हैं? पराग कोश कहते हैं। पराग कोश को ही अगर हम काटे तो उसमें क्या होते हैं? छोटे छोटे कण होते हैं, तो इन्हें हम पराग कण कहते हैं। आप लोग गुड़हल का फूल लोगे तो उसमें स्पष्ट रूप से आपको ये दिखाई देगा। अब चौथा चक्र की हम बात करें तो हम क्या है? ये जयांग है। ठीक है, आप देखिए ये फूल बेस्ट है। यहाँ से आप लोग साइड साइड देख रहे हैं, ये वाला साइड देख रहे हैं, ये ये सभी क्या है? ये सभी आपके पुमंग हैं। जबकि बीच वाला जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, इसे ही हम क्या कहते हैं? इसे ही हम जयांग कहते हैं। ये क्या है? मादा जननांग है।
ठीक, क्लियर हुआ? ये क्या है हमारा मादा जननांग है। ये पुष्प का मादा जननांग होता है जो एक, एक या एक से अधिक अंडपों से क्या होता है, निर्मित होता है। प्रत्येक अंडप निम्न, निम्न तीन भागों से निर्मित होती है। इन्हें अब आप समझेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें, चलिए हमने क्या देखा, हमने देखा पुमंग भी तीन प्रकार के होते हैं जो जनन प्रक्रिया में भाग लेते हैं। वैसे ही आपके कौन है, वैसे ही सेम आपके जयांग है, जिसमें भी क्या होती है, मादा संरचनाएं होती हैं। आप में जनन की प्रक्रिया होती है। जनन की प्रक्रिया को संपन्न करने के लिए तीन भाग होते हैं। अंडाशय होंगे, ये आपका अंडाशय पहला भाग है। इसके भाग को समझने से पहले हम समझते हैं अंडाशय है क्या। तो ये वाला जो एरिया है ये फूला हुआ, इसे ही हम क्या कहते हैं, अंडाशय कहते हैं। याद रखिएगा, ये क्या कहलाता है आपका, अंडाशय कहलाता है। अब इसी अंडाशय के बारे में हम अभी पढ़ेंगे। पुष्पासन से लगा चौड़ा एवं फूला हुआ भाग, किससे लगा हुआ, पुष्पासन। अभी हम पुष्पासन की बात करते हैं, पुष्पासन यहाँ जहाँ फूल की जो पत्तियां होती हैं वो आसन करती हैं। अब देखिए ये क्या है आपका, पुष्पासन है। ठीक है, यहाँ पर सभी फूल की पत्तियां क्या है, आश्रित हैं, आसन में बैठी हुई हैं। तो यही वाला फूला हुआ भाग क्या कहलाता है आपका, अंडाशय कहलाता है। और पुष्पासन जिसमें पुष्प आसन में बैठी हुई होती हैं। तथा इसमें उपस्थित छोटी छोटी संरचनाओं को क्या कहते हैं, बीजांड ओव्यूल कहते हैं। इसके अंदर क्या दिख रही है आपको, छोटी छोटी संरचनाएं दिख रही होंगी, यही क्या कहलाता है आपका, ओव्यूल कहलाता है। ओवरऑल ये ओवरऑल जो ये पूरा है फूला हुआ, इसे हम क्या कहते हैं, अंडाशय कहते हैं। और इसके अंदर जो आपको छोटी छोटी संरचनाएं दिख रही है इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम उसका छोटा हिस्सा कहते हैं, जिसे हम क्या कह सकते हैं, ओव्यूल या बीजांड कह सकते हैं। यह बीजांड, जब यह बीजांड अंडाशय की आंतरिक दीवारों पर स्थित होता है तो उसे बीजांड वृत्त कहा जाता है। ऐसा स्थान जहां बीजांड बीजांड वृत्त से है उसे नाभिका या हाइलम कहा जाता है। एक बार डायरेक्ट आपसे सवाल किया गया था एग्जाम में कि हाइलम किसे कहते हैं, तो याद रखिएगा ऐसा स्थान, कौन सा स्थान, ऐसा स्थान जहां बीजांड बीजांड वृत्त से हो उसे नाभिका या हाइलम कहा जाता है। अब आगे बढ़ेंगे। अब सेकंड की बात करें हम वर्तिका। अब वर्तिका कहाँ पर है आपका, स्टाइल कहाँ पर है, तो ये वाला एरिया जो है वो आपका क्या है, स्टाइल है, ये बीच वाला, ये वाला एरिया, इसे हम क्या कहते हैं, स्टाइल या वर्तिका कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, पहला हिस्सा हमने क्या देखा, पहला हिस्सा हमने ओवरी देखा जिसे हम अंडाशय कहते हैं। दूसरा हिस्सा हम क्या देख रहे हैं, स्टाइल देख रहे हैं जिसे हम क्या करते हैं, वर्तिका कहते हैं। और ये जो ऊपर वाला हिस्सा दिख रहा है इसे हम वर्तिकाग्र कहते हैं।
ध्यान से फिर से देखिएगा, ये क्या है आपका स्टाइल, ये आपका ओवरी और ये है आपका स्टिग्मा। स्टाइल की हम बात करें, वर्तिका की हम बात करें तो यह अंडाशय के ऊपर स्थित लंबे तथा क्या होते हैं, लंबे पतले भाग होते हैं। अगर हम वर्तिका स्टिग्मा की बात करें तो वर्तिका के सबसे ऊपर स्थित स्वतंत्र एवं चिपचिपा भाग वर्तिकाग्र कहलाता है। अब हमने क्या देखा, फिर से इसको एक बार हम समझेंगे। ये क्या था आपका, हमने क्या समझा, सबसे पहले ऊपर से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, या यहां से भी स्टार्ट कर सकते हैं। ये हमारा क्या था, ये हमारा अंडाशय था। हमने देखा क्या, ये किसी भी फूल का क्या होता है, अंडाशय होता है। दूसरा ये वाला जो हिस्सा है ये क्या कहलाता है, ये आपका वर्तिका कहलाता है, ठीक। ये वाला जिसे हम स्टाइल कहते हैं, ये वाला हिस्सा क्या कहलाता है आपका, वर्तिका कहलाता है। और ऊपर वाला जो होता है इसे हम क्या कहते हैं, वति, वर्तिकाग्र कहते हैं। इसे हम वर्तिकाग्र कहते हैं या कह सकते हैं हम स्टिग्मा कह सकते हैं। ये वाला एरिया क्लियर हुआ? कोई भी डाउट हो तो आप दोबारा इस वीडियो को देख सकते हैं। अगर अभी तक यहाँ तक नहीं क्लियर हुआ तो हम क्या करेंगे, फिर से इस इमेज के थ्रू समझने का प्रयास करेंगे। अब ध्यान दीजिएगा, अब हम क्या करेंगे, कंप्लीट पुष्प की बात करेंगे। हम फिर से एक बार पीछे जाएंगे, चीजों को रिवीजन करेंगे। हमने देखा पुष्प, पुष्प में हमने देखा कि पुष्प जो होते हैं मुख्य काम किसका करते हैं, तो पुष्प जो होते हैं मुख्यतः प्रजनन का काम करते हैं। पुष्प के चार भाग होते हैं, कौन कौन से हमने देखा, बाह्य दलपुंज, दलपुंज, पुमंग और जयांग। हमने देखा, फिर हमने देखा कि जो आपके बाह्य दलपुंज और दलपुंज है ये किसी भी पुष्प के क्या है, सहायक अंग है, जबकि जयांग और पुमंग है वो आपके मेन अंग है, ये जनन का काम करते हैं। ठीक, अगर हम वतिकाग्र की बात करें, वतिकाग्र तो चलिए आपका एक पार्ट्स हो गया। अगर हम बाह्य दलपुंज की बात करें तो बाह्य दलपुंज क्या होता है, हरे रंग का होता है, जो किसी भी फूल की पत्तियों को ढका रहता है। साथ ही अगर हम किसकी बात करें, दलपुंज की बात करें तो दलपुंज जो होता है वो हमेशा कलरफुल होता है। दलपुंज किसे कहते हैं, तो फूल की जो पत्तियां होती हैं उसे ही हम दलपुंज कहते हैं। एक दल मिलकर ही, एक या एक से अधिक दल या चार या पांच से अधिक दल मिलकर दलपुंज का निर्माण करते हैं। ठीक है, एक फूल की पत्ती को हम क्या कहते हैं, दल कहते हैं या दलपुंज कहते हैं। क्लियर हुआ। उसके बाद हमने क्या देखा, उसके बाद हमने देखा पुमंग। पुमंग क्या होता है, नर जननांग होता है, जो तीन भागों में बटा होता है, ये भी हमने समझा था। इसमें हमने देखा था कि इस तरह की, ये यहां से देखिएगा, ये वाला पूरा एरिया क्या है आपका, नर जननांग है।
ठीक, उसके बाद हमने क्या देखा, मादा जननांग। अब इमेज के थ्रू फिर से एक बार हम समझेंगे। सबसे पहले यहाँ ध्यान दीजिएगा, हम लोग स्टार्ट करते हैं कहाँ से, हम लोग स्टार्ट करेंगे पुमंग से, या कह सकते हैं मेल उसमें से। ठीक, आपका ये जो बाह्य, ये जो एक पत्ती है फूल का, इसे हम क्या कहते हैं, एक फूल का जो पत्ती है इसे हम कहते हैं दल या पेटल। ये एक फूल की पंखुड़ी है ये वाला, इसे हम क्या कहते हैं, दल कहते हैं। ठीक, ये वाला जो एरिया निकला हुआ है इसे हम क्या कहते हैं, पुमंग कहते हैं। इसके भी तीन हिस्से होते हैं, ये भी हम देखे थे। बाह्य दल क्या कहलाता है, ये वाला जो पत्ती होता है, ये हमने देखा जो फूलों को ढक कर रखा रह-, रहता है। जब ये फूल क्या होते हैं, जब खिले नहीं होते तो ये पत्ती पूरी तरह से ढका रहता है। गुलाब इसका बेस्ट एग्जाम्पल है, आप और अच्छे से समझ सकते हैं। ये जो फूला हुआ भाग होता है, हमने देखा ये क्या होता है, अंडाशय होता है। फिर इसके अंदर भी कई संरचनाएं होती हैं जिसे हम बीजांड कहते हैं। फिर ये वाला आगे हम बढ़ते हैं तो ये बीज वाला हिस्सा क्या कहलाता है, तो हमने देखा वर्तिका कहलाता है या स्टाइल कहलाता है। फिर ये जो ऊपर वाला हिस्सा है ये इसे क्या कहते हैं हम, वर्तिकाग्र, स्टिग्मा कहते हैं। और बीच वाला हिस्से को हम क्या कहते हैं, वर्तिका कहते हैं या स्टाइल कहते हैं। और अंडाशय, तो याद रखिएगा अंडाशय, वर्तिका, वर्तिकाग्र मिलकर क्या बनाते हैं, स्त्री केसर कहलाते हैं या स्त्री केसर मिलकर बनाते हैं, जिसे हम जयांग भी कह सकते हैं। साथ ही आपका परागकोश, पुतंतु और दल ये मिलकर किसका निर्माण करते हैं, आपके पुंकेसर का निर्माण करते हैं, आपके पुमंग का निर्माण करते हैं। तो ये चीजें हम देख चुके हैं। तो हमारे फ्लावर में इतनी ही बातें क्या थी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण थी, यहीं से आपके सवाल बनते हैं। चलिए हमारा जो अगला टॉपिक है वो किस पर है, फल। ये हमारे पौधे का एक लास्ट पार्ट है और कह सकते हैं ओवरऑल पौधे का जो रिजल्ट होता है वो हमें किस रूप में मिलता है, एक फल के रूप में मिलता है। आप देखिए किसी भी पौधे का विकास जो होता है वो कितने सारे प्रोसेस में होते हैं, पौधे के कितने सारे पार्ट्स कितने सारे कामों में भाग लेते हैं। तो वैसे ही अगर हम लास्ट पार्ट की बात करें तो फल है जो किसी भी पौधे का एक क्या कह सकते हैं, रिजल्ट होता है। तो चलिए फल की हम बात करते हैं। फल जो होता है वो पौधे का एक सबसे अंतिम वाला पार्ट होता है। निषेचन के फलस्वरूप फल का निर्माण होता है। ठीक है, हमने क्या देखा, फूलों में देखा निषेचन की प्रक्रिया हो रही है। आप देखते होंगे कि मधुमक्खी क्या करती, कभी-कभी वो फूल से लेती है, चिपकी रहती है स-, रस के लिए चिपकी रहती है, फिर वो उसके किस पे जाती है, वर्तिकाग्र पे जाती है, फिर वर्तिकाग्र से होते हुए वो मादा के किस पे जाती है, आपके अंडाशय में जाती है, फिर वहां से प्रक्रिया होता है। इस आधार पे भी आप बहुत सारे प्रकार पढ़ेंगे आगे। पहले हम इस चीज को समझते हैं। तो फल क्या होता है, निषेचन के फलस्वरूप होने वाला जो परिणाम होता है उसे हम क्या कहते हैं? फल कहते हैं। पौधों में क्या हुआ? निषेचन हुआ। पौधों में मीन्स पौधे का एक भाग, फूलों में क्या हुआ? निषेचन हुआ। निषेचन के बाद जो जन्म लिया उसे हम क्या कहते हैं? फल कहते हैं। तो फल ही क्या है? निषेचन का परिणाम है। एक परिपक्व अंडाशय फल का रूप धारण कर लेता है। अब यहाँ पर फिर से ध्यान दीजिएगा, ये क्या है आपका? ये वाला एरिया क्या है आपका? अंडाशय है। जब यही अंडाशय क्या हो जाता है? परिपक्व हो जाता है, तब यही अंडाशय किसका रूप ले लेता है? एक कह सकते हैं हम एक फल का रूप ले लेता है। क्लियर हुआ? जब यही अंडाशय परिपक्व हो जाता है तो यही किसका रूप ले लेता है? एक फल का रूप ले लेता है। हमने फल के बारे में क्या समझा कि फल जो है वो निषेचन का एक परिणाम है। जब आपका अंडाशय होता है, जब फल फूल का एक अंडाशय परिपक्व हो जाता है तब वो एक फल का रूप ले लेता है। अंडाशय की बाहरी दीवारें फल के छिलके का रूप लेती हैं। अब सबसे पहले हमने क्या देखा कि किसी कोई फूल है उसका ये क्या है? अंडाशय हमने देखा। अंडाशय का ये जो बाहरी दीवार होता है ना, यही बाहरी दीवार किसका लेता है? किसी भी फल के छिलके का रूप लेता है। इस बार इमेज से समझेंगे, ये क्या है? ये पूरा आपको दिख रहा होगा, ये छिलका है। तो ये किसका परिणाम है? ये जो परिणाम है ये आपके किसी भी अंडाशय का, मतलब आपके फूल में जो अंडाशय होता है उसका जो बाहरी परत होता है, तो वही बाहरी परत क्या करता है? छिलके का निर्माण करता है। फल का मुख्य काम बीज को सुरक्षा देना है ताकि अगले पीढ़ी को जन्म ले सके। अब ये क्या है? ये आपका कोई सा फल है। कौन सा फल है? ये आपका संतरा है। अब इस संतरे में भी क्या पाया जा रहा है? बीज पाया जा रहा है। तो फल भी तो कोई काम करेगा, तो फल क्या करता है? इसके अंदर जो बीज होती है उसे क्या करती है? प्रोटेक्शन देती है, उसे सुरक्षा देती है, ताकि अगर मैं खत्म हो जाऊं, चूंकि निश्चित है ये फल भी खराब होगा एक निश्चित अवधि के बाद। जब ये फल खराब होता है या सूख जाता है, कुछ भी हो जाता है, तो इसके अंदर से बीज निकलता है। बीज से फिर वही प्रोसेस शुरू होता है। आप लोग एकदम स्टार्टिंग में देख रहे होंगे कि कैसे एक बीज को जमीन में डाला जाता है या मिट्टी में रहता है, तो कैसे सबसे पहले मूलांकुर से जड़ का निर्माण होता है, फिर प्रांकुर से तने का निर्माण होता है, फिर तने से शाखाएं निकलती, फिर शाखाएं से पत्तियां, फिर पत्तियां से आपके फूल, फिर फूल से फूलों में क्या होता है आपका प्रोसेस होता है किसका, प्रजनन की पूरी प्रक्रिया चलती है, निषेचन की प्रक्रिया होती है, फिर आपके फल का निर्माण होता है। ऑल ओवर एक सर्कल चलता रहता है, सर्कल चलता रहता है किसके द्वारा? ये सर्कल बीज से प्रारंभ होकर किस पे खत्म होती है? फल पर खत्म होती है। तो यही क्या है, किसी भी बीज का कह सकते हैं एक अंतिम परिणाम है। जब ये फल क्या हो जाएगा, खराब हो जाएगा या सूख जाएगा, तो किसका निर्माण होगा? फिर आपके एक पौधे का निर्माण होगा। क्लियर हुआ? फिर से हम आगे बढ़ेंगे।
आगे देखिएगा, अब हम बात करते हैं इनके टाइप्स, फ्रूट्स के टाइप्स बात करते हैं। देखिए हमने अभी तक जितने भी देखे सभी के हमने टाइप्स देखा, फूल के भी अपने एक क्या होते हैं, प्रकार होते हैं। अब समझेंगे निषेचन के आधार पर फलों के प्रकार। हमने क्या देखा अभी तक, फल देखा। फल में हमने क्या पढ़ा, फल में हमने पढ़ा कि फल जो होता है वो किसी भी कोई अंडाशय है अगर वो परिपक्व हो जाती है तो एक फल का रूप ले लेती है। साथ ही आपका जो अंडाशय होता है, किसी भी आ, कह सकते हैं फूल का अंडाशय जो होता है उसका जो बाहरी परत होता है वो क्या करता है, छिलके का निर्माण करता है। और फल क्या काम करता है, जब वो फल बन जाता है तो उसके अंदर जो बीज होती है उसको क्या करता है, सुरक्षा प्रदान करता है, ताकि अगर मेरा अस्तित्व खत्म हो जाए तो मेरे अंदर से जो बीज निकले वो बीज किसी नए पौधे को क्या दे, जन्म दे। क्लियर हुआ? अब हम क्या करेंगे, फल के प्रकार देखेंगे जिसके कई प्रकार होते हैं। सबसे पहला हम प्रकार देखेंगे निषेचन के आधार पर फलों के प्रकार। चलिए सबसे पहले निषेचन के आधार पर अगर हम फलों के प्रकार की बात करें तो ये कितने प्रकार के होते हैं, ये आपके तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहला प्रकार क्या होता है आपका, सबसे पहला जो प्रकार होता है वो आपका सत्य फल होता है। अब सत्य फल क्या होता है, ये ट्रू फल होता है, ट्रू फ्रूट होता है। अब हम इसे समझेंगे कि ट्रू फ्रूट क्या होता है। अगर हम बात करें ट्रू फ्रूट की या सत्य फल की, तो ऐसा फल जिसका निषेचन अंडाशय में होता है सत्य फल कहलाता है। चलिए बहुत सारा प्रोसेस हुआ, फाइनली क्या हुआ, यहाँ पर क्या हुआ, इसका निषेचन हुआ, तो यही मिलकर क्या कहलेगा, फल का निर्माण करेगा, इसे हम सत्य फल कहेंगे, क्योंकि पूरे प्रोसेस के साथ इसका क्या हुआ, कंप्लीट निपटारा हुआ कह सकते हैं हम। जब ये कंप्लीट हुआ प्रोसेस तब फल का निर्माण हुआ, जिसे हम प्योर फ्रूट कहते हैं, क्योंकि इसमें कोई भी गड़बड़ी नहीं हुई। ठीक, अधिकतर फलों का निर्माण इसी प्रक्रिया के द्वारा होता है। अपने आसपास आप आम का देखेंगे, चाहे आप जामुन देखेंगे, ये सभी क्या है आपके सत्य फल के ही उदाहरण हैं। ये देखिए, ये सभी क्या है आपके सत्य फल है। प्रॉपर इनमें प्रोसेस हुआ है, प्रॉपर इनका अंडाशय में निषेचन हुआ है, तब जाके ये क्या हुए हैं, सत्य फल बने हैं। तो याद रखिएगा एग्जाम्पल सत्य फल का कोई दो एग्जाम्पल कम से कम याद रखिएगा, आपका जामुन और ये आम, तो ये याद रखना है आपको। आगे बढ़ेंगे, आगे है असत्य फल, फॉल्स फ्रूट। क्या होता है, ऐसा फल जिसमें परागण के फलस्वरूप, ध्यान से सुनिएगा, जिसमें परागण के फलस्वरूप परागकण अंडाशय तक तो पहुंच जाते हैं। चलिए परागण हुआ, परागण के बाद क्या हुआ, ये आपका जो ये क्या है आपका? अंडाशय है, ठीक। परागण के फलस्वरूप क्या हुआ, आपका ये जो परागकण है वो अंडाशय तक तो पहुंच जाता है, किंतु परागकण का पुष्पासन में पहुंचते हुए निषेचन जो हो जाए उसे हम क्या कहते हैं? असत्य फल कहते हैं। कैसे? फिर से ध्यान दीजिएगा, ऐसा फल जिसमें परागण के फलस्वरूप परागण हुआ, परागण के फलस्वरूप परागकण अंडाशय तक भी पहुंच गया, अंडाशय तक पहुंच गया, लेकिन एक गड़बड़ी हुई। एक गड़बड़ी क्या हुई? एक गड़बड़ी ये हुई कि ये फल झड़ जाते हैं या तो खत्म हो जाते हैं। ये किसी कारण से झड़ गया या खत्म हो गया, और जब ये खत्म होता है और पुष्पासन में पहुंच जाता है। अब पुष्पासन में फिर रिपीट करूंगी, इमेज ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर एक इमेज है, इस इमेज के थ्रू समझेंगे। देखिएगा क्या हुआ, पराग जो परागण के फलस्वरूप जो आपका परागण था वो यहाँ पर पहुंच गया, ठीक, यहाँ पर पहुंचा, लेकिन किसी कारण से क्या हुआ, ये झड़ गया, टूट गया। अब ये परागण जो है वो अंडाशय में ना रहकर यहाँ पर जो आपका ये है ना, इस कलर से मैं कर देती हूँ इसको, ये कहाँ पहुंच गया आपके पुष्पासन में पहुंच गया। जब परागकण अंडाशय में ना रुक कर अंडाशय से होते हुए आपके पुष्पासन पे पहुंच जाता है, तब हम क्या कहते हैं, और वहां पर निषेचन होता है, उसे हम क्या कहते हैं, असत्य फल कहते हैं। सत्य फल किसे कहते हैं? जब आपके अंडाशय में क्या हो, निषेचन हो, तब उसे हम सत्य फल कहते हैं। लेकिन निषेचन अंडाशय में ना होकर क्या हो जाए, पुष्पासन में हो जाए। क्योंकि सबसे पहले आपका क्या रहता है, अंडाशय रहता है, अंडाशय के नीचे ना पुष्पासन रहता है। जब अंडाशय किसी के कारण से टूट जाता है, कुछ हो जाता है, गड़बड़ हो जाता है और परागकण आपके पुष्पासन में पहुंच जाता है, तब वो असत्य फल कहलाता है। अब असत्य फल का एग्जाम्पल क्या है आपका, सेब का फल। सेब जो है इसका बेस्ट एग्जाम्पल है किसका, आपके असत्य फल का। फिर से रिपीट करेंगे तो अब आपको समझ में आ जाएगा। हम फिर से एक बार देखेंगे, ऐसा फल जिसमें परागण के फलस्वरूप परागकण अंडाशय तक तो पहुंच जाए, किंतु ये फल झड़कर खत्म हो जाए और परागण जो है, परागकण का पुष्पासन में पहुंचते हुए निषेचन हो जाए, उसे हम असत्य फल कहते हैं। टूट के वो नीचे पहुंच गया, इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है सेब। सेब जो है इसका जो निषेचन होता है वो किसमें होता है, पुष्पासन में होता है। पुष्पासन क्लियर हुआ, पुष्पों का आसन, उसे हम क्या कहते हैं, पुष्पासन। अब बात करते हैं तीसरा जो है वो अनिषेच फल कहलाता है। अनिषेच फल में क्या होता है, ऐसा फल जिसमें परागण के साथ साथ निषेचन की निषेचन की भी प्रक्रिया क्या हो जाती है, पूरी हो जाती है, अंडाशय तक पहुंच ही नहीं पाता, खत्म बात। इसका जब परागण होता है उसी वक्त क्या हो जाए, निषेचन हो जाए, तो उसे हम क्या कहते हैं, अनिषेच फल कहते हैं। क्लियर हुआ।
इसका एग्जाम्पल क्या है, इसका कारण क्या है पता है, ये उल्टा लटक जाता है, फूल जो होता है उल्टा लटक जाता है, तो उसके कारण क्या होता है, जैसे ओवरी में पहुँचना चाहिए, अंडाशय में पहुँचना चाहिए, पर ये पलट जाता है तो ये ऊपर पहुँच जाता है, जिसके कारण वहीं पर इसका परागण भी हो जाता है और वहीं पर इसका निषेचन भी हो जाता है। तो केला, केला इसका क्या है, बेस्ट एग्जाम्पल है। आप इसका फल भी देख सकते हैं, ये हमेशा उल्टा रहता है। यही कारण है कि ये क्या कहता है, कहलाता है, अनिषेच फल कहलाता है। चलिए अगला अगर हम बात करें तो निर्माण के आधार पर फलों के प्रकार। हमने उस समय क्या देखा, निषेचन के आधार पर, निषेचन के आधार पर हमने तीन फलों को देखा। अब हम बात करते हैं निर्माण के आधार पर फलों का प्रकार। तो निर्माण के आधार पर फलों के भी कुछ प्रकार होते हैं। सबसे पहला जो प्रकार होता है सरल फल होता है। सरल फल मतलब इसमें बहुत सरल विधि का प्रयोग होगा। अब कैसी विधि होगी हम समझेंगे। सरल फल अर्थात ऐसा फल जिसका निर्माण एक फूल के द्वारा होता है, मतलब एक फूल है तो एक फूल में एक फल होगा, उसे हम क्या कहते हैं, सरल फल कहते हैं। जबकि क्या होते हैं, कई फल ऐसे होते हैं जिसमें फूल तो एक होंगे लेकिन उसमें बहुत सारे फलों का निर्माण होता है, उसे हम कहते हैं संयुक्त फल। याद रखिएगा, सरल फल मतलब एक फूल के द्वारा एक फल का निर्माण, और जहाँ पर बहुत एक फूल के द्वारा बहुत सारे फलों का निर्माण होता है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम संयुक्त फल कहते हैं। उदाहरण के लिए अमरूद का फल आप देखेंगे, आप कभी बिही का पेड़ नोटिस करिएगा, एक फूल लगा रहता है तो एक फूल में क्या होते हैं, एक ही अमरूद निकलता है। तो ये क्या है, आपका सरल फल का उदाहरण है। बात करते हैं दूसरा समूह फल या संयुक्त फूल भी कह सकते हैं, फल कह सकते हैं। ऐसा फल जिसका निर्माण एक फूल के द्वारा कई फलों का निर्माण हो। फूल तो एक रहेंगे लेकिन इससे क्या होते हैं, देखिए स्ट्रॉबेरी इसका एक एग्जाम्पल है, ठीक, एक फूल से कई फलों का निर्माण हो रहा है। रसधानी भी, इसमें क्या कह सकते हैं, एक फूल से कई फलों का निर्माण हो रहा है। तो ये क्या है, आपके समूह फल है। तीसरा फल क्या है, तीसरे फल में क्या होता है ना, तीसरे जो आप जिस जिस भी फलों की छिलकी मोटी होती है वो किस कैटेगरी में आती है, वो संगठित फल में आता है। संगठित फल होता क्या है, तो ध्यान दीजिएगा, संगठित फल में वैसा फल जिसमें फल का निर्माण होता है किंतु फूल के अन्य भाग, फूल के अन्य भाग क्या क्या हैं आप लोग देखे होंगे, उसमें और भी पार्ट्स जैसे वर्तिकाग्र वगैरह थे, ठीक, वर्तिका थे, तो ये सब क्या होते हैं, उस फूल में चिपक जाते हैं। जब उस फूल में चिपक जाते हैं तो क्या होते हैं, ये और मोटे हो जाते हैं। यही कारण है कि इनके छिलके क्या होते हैं, मोटे होते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, वैसा फल जिसमें फल का निर्माण होता है किंतु फूल के अन्य भाग उसी फल में चिपक जाते हैं। कौन कौन से फल है, फूल के अन्य भाग है हमने देखा था, तो वही जो अन्य भाग है जब आपके फूल में चिपक जाते हैं तो क्या करते हैं, फल को मोटा कर देते हैं, उसके छिलके को मोटा कर देते हैं, जिसके कारण फल का छिलका बहुत ही मोटा हो जाता है। एग्जाम्पल के लिए आपका ये पाइनएप्पल और ये है आपका कटहल, तो इसी कारण इनका छिलका मोटा हो जाता है।
अब पार्ट्स ऑफ फ्रूट हमने क्या समझा, हमने फल के प्रकार देखा, हमने ये भाग है, उतना टाइम हम क्या देखे, फल के प्रकार देखे। अब हम इसके भी पार्ट समझेंगे क्योंकि एक फ्रूट में भी तो कई पार्ट्स होते हैं। तो मेनली इसे दो भागों में बांटा जाता है, एक तो फल भित्ति कहा जाता है, एक तो बीजांड कहा जाता है। इसे समझेंगे। आपका जो पार्ट्स ऑफ फ्रूट है इसे हम कहते हैं पेरिकार्प। ये भी तीन प्रकार का होता है। एक सबसे बाहरी वाला जो लेयर होता है, आम, आम इसका बेस्ट एग्जाम्पल, जिसे छिलका जैसा रहता है, ये इसका फर्स्ट पार्ट होता है। और इसके अंदर जो गूदा होता है जिसको हम खाते हैं, ये सेकंड पार्ट होता है। और जो गुठली होती है वो उसका थर्ड पार्ट होता है। वैसे ही सीड, बीज की बात करें तो आप बीज को देखिएगा, बीज को भी, बीज भी तीन भागों में बटा होता है। एक तो सबसे ऊपरी भाग, फिर जिसको आप बीज से दो टुकड़ा करते हैं वो, और एक अंदर में रहता है, वो भी क्या होता है, तीन भाग में होता है। तो मुख्यतः जो आपके फल होते हैं दो भागों में बटे होते हैं, वो दो भाग भी तीन तीन भागों में बटे होते हैं। अब एक एक करके समझेंगे। सबसे पहले पेरिकार्प। अब पेरिकार्प के बारे में देखते हैं। ये क्या है आपका, ये वाला जो एरिया है ये पेरिकार्प है, ठीक, ये है पेरिकार्प। अब पेरिकार्प क्या है, तीन भागों में बटा है। अब इसके बारे में पढ़ेंगे। पेरिकार्प तीन संरचनाओं से बना है जिन्हें एंडोकार्प, कहाँ है आपका एंडोकार्प, ये है आपका एंडोकार्प, सॉरी ये आपका क्या है, एंडोकार्प। एंडोकार्प जो होगा वो सबसे अंदर होता है, गुठली जिसे कहते हैं। आप लोग देखते होंगे जब हम आम खाते हैं तो पूरा गूदा निकालते तक खाते हैं, पूरा <laughs> सो लेते हैं। तो जो गुठली होता है उसे हम क्या कहते हैं, आपका इंडोकार्प कहते हैं, ठीक। ये क्या होता है, सबसे अंदर वाला भाग होता है। फिर सेकंड क्या होता है आपका, सेकंड एपिकार्प होता है। उसके बाद मीसोकार्प। मीसोकार्प क्या होता है आपका, सेकंड वाला पार्ट होता है। ध्यान दीजिएगा, इंडोकार्प क्या हो गया आपका, सबसे अंदर वाला भाग हो गया, ठीक, जिसे हम गुठली कहते हैं। और आपका मेसोकार्प, जो आम में गूदा रहता है उसे हम क्या कहते हैं, मेसोकार्प कहते हैं। और आपका जो इपीकार्प होता है वो सबसे बाहरी आवरण रहता है, छिलके जैसा रहता है। क्लियर हुआ? फिर से मैं रिपीट करती हूँ। ये जो आपका गुठली है इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम इंडोकार्प कहते हैं। फिर गूदा जिसको हम खाते हैं उसे हम क्या कहते हैं, मीसोकार्प कहते हैं। और जो छिलका होता है उसे हम इपीकार्प कहते हैं। अब बात करते हैं सीड की, बीज की। तो बीज भी क्या होता है आपका, तीन भागों में बटा होता है, इसे हम सीड कहते हैं। सीड की अगर बीज की बात करें तो बीजांड के अंदर नर और मादा युग्मकों के बीच निषेचन के बाद क्या होता है, बीज विकसित होते हैं। ये हमने फूल में देखा था, ठीक। निषेचन के बाद निश्चित रूप से फल बनते हैं, फल के अंदर बीज होते हैं, फिर यही प्रोसेस होता रहता है।
परिपक्व होने के बाद बीजांड विकसित होकर बीज बनाता है। तो बीजांड ही क्या होते हैं, विकसित होकर बीज बनाते हैं। फिर बीज से ही क्या निकलता है, मूलांकुर, फिर प्रांकुर, फिर प्रांकुर से तना, फिर तना से शाखाएं, शाखाएं से पत्तियां, पत्तियां से फल, फूल, फिर फूल से फल, फिर फल के अंदर आपका क्या होगा, बीज होगा, फिर बीज के अंदर बीजांड। तो ये प्रोसेस चलता ही रहता है। चलिए कंप्लीटली हमारा जो प्लांट्स का टॉपिक था वो हम कंप्लीट कर चुके हैं। आपका ये जो टॉपिक है वो C TET, S TET, UP TET, MP TET, CG TET, जितने भी टेट हो रहे हैं वहाँ के लिए भी बस नहीं, बल्कि इन्वायरमेंट अगर जिस भी एग्जाम में है, जहाँ पर भी इन्वायरमेंट की बात हो रही है, वहाँ के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आज के लिए इतना ही, कल हम मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, जब वो हमारा किससे संबंधित होगा, वो हमारा एनिमल से संबंधित होगा। ये वाला जो टॉपिक है ये प्लांट्स का कंप्लीट टॉपिक था जो कंप्लीट हो चुका है। हम मिलते हैं कल। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।